इसको हटाते हैं। ये इसका ढांचा था, ढांचा तो बनाया, बना लीजिएगा इसको कॉपी पे। अब इसके मैकेनिज्म या क्रियाविधि को समझते हैं कि ये रिएक्शन किस प्रकार से संपन्न हो रही है। देखो ये अल्कोहल है, एक कार्बन का हमने अल्कोहल लिया। इस अल्कोहल की अभिक्रिया हमने SOCl2 के साथ कराया। ठीक, इस अल्कोहल की अभिक्रिया हमने किसके साथ कराई? SOCl2 के साथ कराई। तो इसका जो है ओ इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है तो लेने का काम करेगा, फलस्वरूप इसके ऊपर माइनस, यहाँ पे क्या होगा, प्लस। अब ये सल्फर डाइऑक्साइड, थायोनिल क्लोराइड का एक क्लोरीन एटम जो है आके यहाँ पे क्या होगा, ऐड होगा। फलस्वरूप हमें जो प्रोडक्ट प्राप्त होगा वो एल्किल क्लोराइड या मेथिल क्लोराइड प्राप्त होगा। अब यहाँ से देखो ये एस ओ है, यानी ये एस ओ है, एक ओ यहाँ से मिलेगा तो ये सल्फर डाइऑक्साइड हो जाएगा, एस ओ टू हो जाएगा। अभी एक सी एल बचा जो हाइड्रोजन के साथ मिलके क्या बना लेगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड बना लेगा, एच सी एल बना लेगा। इस तरीके से ये अभिक्रिया क्या होगी, संपन्न होगी। ठीक, आगे बढ़ते हैं, दो चार एग्जाम्पल इसके भी देते हैं। ठीक, इस अभिक्रिया को डार्जेन रिएक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? डार्जेन रिएक्शन। डार्जेन नामक वैज्ञानिक ने दिया था, फलस्वरूप इस रिएक्शन को डार्जेन रिएक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं? डार्जेन रिएक्शन कहते हैं। इस रिएक्शन की एक खास बात और होती है, ये अनब्रांच एल्कोहलों में देखने को मिलती है। इस रिएक्शन की कुछ टर्म एंड कंडीशन है। टर्म और कंडीशन ये है कि यह अभिक्रिया सामान्यतः जो है, सामान्यतः अशाखा, अशाखित प्राथमिक एल्कोहलों में प्रयोग की जाती है, यानी अनब्रांच्ड जो है एल्कोहलों से बनती है, यानी ऐसे अल्कोहल जिसमें ब्रांचिंग ना हो उसी में ये रिएक्शन देखने को मिलेगी। ब्रांच अल्कोहल में ये रिएक्शन संपन्न नहीं हो पाती है। ठीक, चलो आओ देखो दो चार ठो एग्जांपल ले लें, एक दो ठो। जैसे ये क्या है, एथिल अल्कोहल है। इस एथिल अल्कोहल की अभिक्रिया S O C L two यानी थायोनिल क्लोराइड के साथ कराएंगे तो बनने वाला प्रोडक्ट बताना है आपको। दूसरा है, मान लो एन प्रोपिल अल्कोहल की अभिक्रिया अगर हम थायोनिल क्लोराइड के साथ बना करते हैं तो बनने वाला प्रोडक्ट क्या होगा। ये दो है आपको हमने दिया है होमवर्क के लिए, इसको करिएगा आप। ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, रेडॉन रिएक्शन।
आई होप अभी तक मैंने जितना पढ़ाया है आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, रेडॉन रिएक्शन। रेडॉन रिएक्शन क्या होती है? रेडॉन रिएक्शन जब किसी अल्कोहल की अभिक्रिया ब्रोमीन तथा ट्राईफेनिल, ट्राईफेनिल फास्फाइड के साथ कराते हैं, ट्राईफेनिल फास्फाइड के साथ कराते हैं तो हमें क्या प्राप्त होता है? एल्किल हैलाइड प्राप्त होता है, एल्किल हैलाइड प्राप्त होता है। ठीक, जब किसी अल्कोहल की अभिक्रिया ब्रोमीन के साथ ट्राईफेनिल फास्फाइड के साथ कराते हैं, ट्राईफेनिल फास्फाइड की उपस्थिति में कराते हैं तो एल्किल, एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है। इसको नोट कर लीजिएगा आप लोग कि जब किसी एल्किल अल्कोहल की अभिक्रिया, जब किसी एल्किल अल्कोहल की अभिक्रिया ट्राईफेनिल फास्फाइड की उपस्थिति में ब्रोमीन तथा अल्कोहल के साथ कराते हैं तो एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है। ठीक, देखो जब किसी एल्किल अल्कोहल की अभिक्रिया ब्रोमीन के एक अणु तथा triphenyl phosphide C six H five को फेनिल ओ, ये क्या है, ट्राई है और फास्फाइड है, इसको क्या कहते हैं, ट्राईफेनिल फास्फाइड। इसकी उपस्थिति में जब इसको कराएंगे तो हमको बनने वाला जो प्रोडक्ट है वो बनेगा एल्किल ब्रोमाइड। क्या बनेगा? एल्किल ब्रोमाइड। साथ में क्या बनेगा? ये बनेगा C six H five O का whole twice P O B R बनेगा, प्लस क्या बनेगा, C six H five O H, यानी इसको फिनॉल बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं? फिनॉल बोलते हैं। ठीक, ये प्रोडक्ट हमारे पास क्या होगा, बनेगा। ठीक, अब आओ समझते हैं ये रिएक्शन किस तरीके से अकर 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 होती है, ये रिएक्शन किस तरीके से घटित होती है। ठीक, ये तो ढांचा है, इस ढांचे को आप बना लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, ये रिएक्शन किस तरीके से अकर होती है। चलो चलो हमने एल्किल एल्कोहल की जगह पर कुछ एक एल्कोहल लेते हैं, वो alcohol suppose that methyl alcohol है। मेथिल अल्कोहल एक जहरीला टॉक्सिक अल्कोहल होता है, जिसको पीने पे आदमी क्या होता है, निपुर जाता है। तो अब इसके ऊपर जो ब्रोमीन का डाई एटम ब्रोमीन है, ब्रोमीन का एक मॉलिक्यूल है, इसके साथ साथ में ट्राईफेनिल, ट्राईफेनिल बोल रहा है, तो ट्राईफेनिल क्या होता है ध्यान से देख लेना। इस तरीके की जो संरचना दिख रही है, मधुमक्खी का जो छत्ता दिख रहा है, इसको बेंजीन बोलते हैं। इस बेंजीन के ऊपर जब OH लग जाता है तो इसको फिनॉल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फिनॉल बोलते हैं। अब इसी फिनॉल से अगर ऑक्सीजन, ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का जो बॉन्ड है वो डिसोसिएट हो जाता है, टूट जाता है, अर्थात यहाँ से हाइड्रोजन निकल जाए तो ये हो जाएगा O माइनस। इसी कंडीशन को फेनिल बोलते हैं। अब ये फिनॉल की जगह पे क्या हो गया, फेनिल एनायन हो गया, फेनिल एनायन हो गया, ठीक, फेनिल एनायन एनायन या फेनिल आयन हो गया, ठीक, इसी को फेनिल कहते हैं। अब इस फेनिल में जितने भी ज्वाइंट हैं इनके ऊपर एक ठो कार्बन होता है, ये कार्बन हो गया, और सभी के पास क्या होता है, एक एक हाइड्रोजन होता है। तो एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन यहाँ पर, एक हाइड्रोजन यहाँ पर, एक हाइड्रोजन यहाँ पर। इस प्रकार से देखोगे तो कार्बन की संख्या छः हो गई, हाइड्रोजन की संख्या गिनो एक दो तीन चार पाँच, अर्थात हाइड्रोजन की संख्या पाँच, ये ऑक्सीजन ओ, ठीक, तो ये हो गया फेनिल। क्या हो गया? फेनिल। लेकिन बोल रहा है ट्राई फेनिल लेना है, तो ट्राई फेनिल कब बनेगा? तो ट्राई का मतलब होता है तीन, डाई का मतलब दो, मोनो का मतलब एक, टेट्रा का मतलब चार, ऐसे ही कहते चले जाओ, ठीक। ये ट्राईफेनिल हो गया। अब फास्फाइड की बात करता है, अर्थात फास्फोरस लिख दो। हाँ, अब ये हो गया। अब इससे हमको क्या बनाना है, एल्किल ब्रोमाइड बनाना है। तो हम ले लिए हैं क्या है, मेथिल अल्कोहल लिए हैं। तो मेथिल अल्कोहल में तुम जानते हो ये क्या है, एक इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, तो इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा, फलस्वरूप इसके ऊपर जो है पार्शियल नेगेटिव और कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होगा। यहाँ से ब्रोमीन जो है इस सी एच थ्री से ऐड होगा, जब ऐड हो जाएगा तो क्या बनाएगा, C H three B R बनाएगा। इस C H three B R क्या, क्या कहेंगे, इसको बोलेंगे मेथिल ब्रोमाइड। क्या नाम बोलेंगे, मेथिल ब्रोमाइड। ये है क्या तुम्हारा मेथिल ब्रोमाइड, ये इसका जनरल नेम है। अगर आईयूपीएसी की बात करोगे तो पहले भैया इसको ब्रोमो को बोलना पड़ेगा, कहोगे सर ये ब्रोमो, आ, एक कार्बन को मेथ कहते हैं, साथ में सिंगल बॉन्ड लगाएंगे तो ब्रोमोमेथेन हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, और क्या बनेगा, और बाकी जो बचा इस फास्फोरस के साथ जोड़ दो, तो यही फेनिल जो है डाई फेनिल लेते हैं, तो होगा C six H five O का whole twice P O B R. ठीक, अब और क्या बचा, अब और बचा अभी एक मॉलिक्यूल फेनिल का बचा हुआ है, तो हम एक मॉलिक्यूल लिख देंगे सी सिक्स एच फाइव, उसके बाद क्या लगा देंगे ओ एच। ये ध्यान से देखोगे तो क्या है, फिनॉल है। क्या है, फिनॉल है। ठीक, यहाँ पे ये दोनों कंपाउंड जो है बाई प्रोडक्ट के रूप में है, जो मेन प्रोडक्ट है वो हमारा एल्किल हैलाइड या एल्किल ब्रोमाइड है। ठीक, तो ये क्या है, ये जो है रेडॉन रिएक्शन यहाँ पे संपन्न हुई। इसके भी अगर कुछ एक्सरसाइज लेना चाहते हो तो ले लो, अपना घर पे बैठ के आराम से करो। ठीक, आप वीडियो को अगर नहीं समझ में आता है, वीडियो को एक बार देखिए, दो बार देखिए, तीन बार देखिए, चार बार देखिए, अगर और नहीं समझ में आता है तो पांच बार देखिए, लेकिन कभी भी गलती से मोबाइल को न तोड़ दीजिएगा। ठीक, चलिए पहला एग्जाम्पल है, जब किसी एथिल अल्कोहल की अभिक्रिया ब्रोमीन मॉलिक्यूल साथ में ट्राइफेनिल फास्फाइड के साथ कराते हैं तो बनने वाला प्रोडक्ट बताना है। दूसरी रिएक्शन है, जब किसी एन प्रोपिल एल्कोहल की रिएक्शन ब्रोमीन मॉलिक्यूल तथा ट्राइफेनिल ट्राइफेनिल फास्फाइड के साथ कराते हैं तो बनने वाला प्रोडक्ट कराना बताना है। ये आपको हमने दो रिएक्शन दे दी, इन दोनों को आप करिएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, अब डालते हैं हेडिंग, हम लोग प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं। प्रॉपर्टीज किसकी पढ़ते हैं? हेलो एल्केन की प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट रिएक्शन जो है बोरोडीन हंसडीकर अभिक्रिया है। अगर ये बोर्ड के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इम्पोर्टेंट रिएक्शन है, इसको देखिएगा। जब किसी वसा अथवा वसा अम्ल का सिल्वर अथवा सोडियम लवण की अभिक्रिया, जब किसी वसा अथवा सोडियम के सिल्वर लवण की अभिक्रिया ब्रोमीन तथा कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में कराते हैं तो हमें ब्रोमो एल्केन प्राप्त होता है। तो वसा अथवा वसा अम्ल का सोडियम अथवा सिल्वर लवण क्या होता है देखिएगा, जैसे ये सी ओ ओ है, ये एच है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है। इस कार्बोक्सिलिक एसिड में अगर यहाँ से हम इस हाइड्रोजन को क्या कर दें, रिमूव कर दें, जब ये रिमूव करेंगे तो ये कार्बोक्सिलेट आयन में परिवर्तित हो जाएगा। किसमें बदलेगा? कार्बोक्सिलेट आयन में। अब इसी कार्बोक्सिलेट आयन में अगर इसकी जगह पे सोडियम जो कि एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम होता है या सिल्वर जो ये भी क्या होता है, एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम होता है, ये दोनों क्या है, मेटल है, इसलिए ये कार्बोक्सिलिक अम्ल के क्या कहलाएंगे, सोडियम अथवा सिल्वर लवण कहलाएंगे, ठीक। तो ये बनने वाला जो प्रोडक्ट हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, या तो हो जाएगा R C O O N A या क्या हो जाएगा R C O O O A G. ये क्या कहलाएगा, वसा अम्ल का सोडियम अथवा सिल्वर लवण। तो जब कभी भी वसा अम्लों का सिल्वर लवण या सो, ए, सोडियम लवण की अभिक्रिया ब्रोमीन तथा कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ कराते हैं तो हमें एल्किल हैलाइड प्राप्त होता है। चलो इस बात को समझते हैं, हंसडीकर बोरोडीन हंसडीकर रिएक्शन को समझते हैं। इस बोरोडीन हंसडीकर की अभिक्रिया में ध्यान से देखना, जब किसी वसा अथवा वसा अम्ल का सोडियम लवण या सिल्वर लवण की अभिक्रिया किसके साथ कराएंगे? ब्रोमीन के साथ कराएंगे, तथा यह carbon tetrachloride C C L four के साथ आसवन करेंगे तो हमें क्या प्राप्त होगा? हमें जो प्राप्त होगा वो बनेगा एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होगा। ठीक, साथ में क्या बनेगा? ये Na है, एक बी आर जो है इसके साथ आर के साथ चला गया, ये आर बी आर हो गया। एक बी आर यहाँ पे बचा है तो ये सोडियम के साथ जाएगा तो क्या होगा? N A C, N A B R हो जाएगा। ठीक, और कुछ बच रहा है? और हमारा बच रहा है क्या? साफ साफ अगर आँख से आँख को खोल के देखोगे तो सी ओ टू गैस निकल रही है। क्या निकल रही है? सी ओ टू गैस निकल रही है। ठीक, जो कि एक तीक्ष्ण गैस होती है। तो इस बोरोडीन हंसडीकर अभिक्रिया में सी ओ टू गैस क्या होती है? रिलीज होती है। सी ओ टू गैस क्या होती है? रिलीज होती है। तो इसकी परिभाषा या डिफिनीशन में देखोगे तो वसा अथवा वसा अम्ल के सोडियम अथवा सिल्वर लवण की अभिक्रिया ब्रोमीन के साथ कार्बन टेट्राक्लोराइड की उपस्थिति में कराने पर हमें एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है? एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है। ये हमारा क्या है? फैट है, वसा है। आ क्या है? वसा सोडियम लवण है, वसा का सोडियम लवण है। जितने भी प्रथम ग्रुप के एलिमेंट होते हैं वो कार्बोक्सिलिक अम्ल के साथ लवण देते हैं। क्या देते हैं? लवण देते हैं। ये ब्रोमीन का एक अणु है। ये क्या है? तुम्हारा एल्किल ब्रोमाइड है, एल्किल ब्रोमाइड है। इसी को ब्रोमो एल्केन भी कहेंगे। आई यू पी ए सी में ये ब्रोमो एल्केन है, ये ब्रोमो एल्केन है, ये सोडियम ब्रोमाइड है, वो कार्बन डाइऑक्साइड है। चलो इससे रिलेटेड दो तीन ठो एग्जाम्पल ले लो, घर पे बैठ के आराम से करना। ठीक, देखो C H three C O O, हमने सिल्वर लवण इस बार लिया, तो सिल्वर लवण लिया, इसकी अभिक्रिया हम ब्रोमीन अणु के साथ carbon tetrachloride C C L four की उपस्थिति में आसवन करेंगे या आसवित करेंगे।
तो बनने वाला उत्पाद क्या होगा? पहला क्वेश्चन। दूसरा क्वेश्चन है, जब वसा अथवा वसा का सोडियम, वसा का सोडियम लवण की अभिक्रिया ब्रोमीन अणु के साथ कार्बन टेट्राक्लोराइड के साथ आसवित करने पर या आसवन करने पर बनने वाला प्रोडक्ट क्या होगा? ये दो आपके रिएक्शन है जिसको आप करिएगा। इसके बाद हम पढ़ेंगे, इसके बाद हम पढ़ेंगे एल्केनों का भौतिक एवं रासायनिक, एल्किल हैलाइड का भौतिक एवं रासायनिक गुण। ठीक, आज के लिए हम जो है यहीं पे हम करते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे एल्केनों का रासायनिक एवं भौतिक गुण। पहले भौतिक गुण पढ़ेंगे, उसके बाद एल्किल हैलाइडों के भौतिक एवं रासायनिक गुण। ठीक, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.